सब्सक्राइब कीजिए मुवी स्टॉक को और बेल आइकन दबाए ताकि इसे रिलेटेट कोई भी डीटेल आप दिस ना कर पाए चल क्या रहा है तो फ्रेंट जैसा कि आप सभी को पता है कि टाइकाव टीटी ने जो स्टेट्मेंट दी है उससा ये बात तो साफ हो गई कि टाइकाव टीटी इंट्रेस्टेट नहीं है गार्डियन्स अब दी गेलेक्सी वॉलिम 3 फिल्म को डायरेक्ट करने के लिए लेकिन जेमस गन के आगे काफी सारे ऑप्शन रखे गए थे कि वो जो चाहे डीसी यू के यूनिवर्स में उस फिल्म को चुनकर अपने हिसाब से उस फिल्म की स्टोरी लिखे और फिल्म को डायरेक्ट भी करें डैफिनेटली इस टाइम पर जेमस गन के पास डीसी यू की हर एक वो फिल्में होगी सूपर हीरोस की, जिन पर वो फिल्म बना सकते हैं, लेकिन मैं ये दावे से कह सकता हूँ, कि उनके टेबल पर उस टाइम पर Wonder Woman फिल्म को नहीं रखा गया होगा, क्योंकि Wonder Woman DCEU की एक सकसेस फिल्म थी, जिसे डायरेक्ट पैटी जेंकिन्स ने किया था अपने हिसाब से, इसलिए Warner Brothers पैटी जेंकिन्स की Wonder Woman फिल्म को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना चाता था, और ना ही उनके डायरेक्शन को, इसलिए पैटी जेंकिन्स को यहाँ पर Wonder Woman 2 फिल्म के प्रोजेक्ट को दे दिया गया, और उसके बाद दूसरी फिल्म आती है Batman, क्योंकि उस टाइम पर Batman फिल्म के प्रोजेक्ट को Matt Reeves के हाथों सौब दिया गया था, ताकि वो उस फिल्म पर काफी अच्छी तरीके से रिसर्च करकर, उस फिल्म की स्टोरी लिखकर फिर उस फिल्म को डायरेक्ट करे, और उसमें कोई डाउट नहीं है कि Matt Reeves काफी बेस्ट फिल्में बनाते है, ऐसे में Batman फिल्म उनके अंडर ही आनी थी, और फिर यहाँ पर आप्शन निकल कर आया, फिल्म मैं अफ स्टील का, क्योंकि मैं अफ स्टील फिल्म के डाइरेक्टर और DCEU फिल्म के प्रोडूसर, जैक स्नाइडर ने इस यूनिवर्स को छोड़ दिया है, उनकी कुछ परसनल प्रॉब्लम थी, जिस पर आल्रेडी मैंने काफी साल पहले वीडियो बनाई थी, यानि अब यहाँ पर बात करें, मैं अफ स्टील फिल्म के बारे में, तो इस फिल्म के सीक्वल को बीच में लटका दिया गया है, क्या अभी इस फिल्म के सीक्वल को बनना चाहिए या नहीं, क्योंकि जैक स्नाइटर के बाद, जिस डायेटर का नाम आगया था, उनका नाम था मैथिव बॉगिन, जिन्होंने इसके पहले किंग्स मैन और की कैस जैसी फिल्म को डायरेक्ट किया है, लेकिन अब तक उनकी तरफ से भी कोई अपडेट नहीं की गई है, लेकिन अभी भी रूमर चल रहा है, कि कही न कहीं मैथिव इस फिल्म को डायरेक्ट करने के लिए आगे आ सकते है, तो अब यहाँ पर मैं बात करूँ जैम्स गन की, डेफिनेटली जैम्स गन ने इस प्रोजेक्ट को नहीं लिया होगा, क्योंकि जैम्स गन का टेस्स मैन अफ स्टील जैसी फिल्म बनाना बिल्कुल भी नहीं है, उनकी फिल्म में काफी कलरफुल और थोड़ी कॉमेडी होती है, ऐसे में मैन अफ स्टील और डाक नाइट फिल्म उनकी कैटिगरी में आती ही नहीं है, इसलिए यहाँ पर जैम्स गन ने सूसाइट स्कॉट फिल्म को चुना, क्योंकि यही वो फिल्म है, जिस फिल्म को जैम्स गन अपने हिसाब से डारेक्ट कर सकते है, और लोगों को यह दिखा सकते है, खास करके डिजनी को, कि वो DCEU के यूनिवर्स में भी फिल्म में काफी अलग बना सकते है, इसलिए अब जैम्स गन ने इस फिल्म की स्कृप को पूरी तरीके से कम्प्लीट कर लिया है, और अब Warner Brothers वाले यह चाहते है, कि जैम्स गन इस फिल्म को डारेक्ट भी करे, क्योंकि एक हिसाब से confirmation ये भी कर दी गई है, कि जैम्स गन की लिखी हुई सुसाइट स्कॉप फिल्म डेविट आयर जैसी फिल्म से बिल्कुल भी नहीं है, उनकी फिल्म बिल्कुल सप्रेड है, और जिस सुसाइट स्कॉप की स्टोरी जैम्स गन ने लिखी है, उन्होंने उसके आगे लिखा है The Suicide Squad और James Gunn यहाँ पर यह चाहते है कि फिल्म की री कास्टिंग की जाए ताकि वो अपने हिसाब से फिल्म के सारे के सारे कैरेक्टर को सेलेक कर सके जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना कि यहाँ पर शायद कहीं न कहीं Will Smith के कैरेक्टर को भी फिल्म से हटा दिया जाए और शायद हो सकता है कि James Gunn की इस स्टोरी में Harley Quinn का कैरेक्टर ही ना हो अब कहने के लिए कुछ भी हो सकता है क्योंकि अब तक officially confirmation नहीं की गई है कि इस फिल्म में हमें कौन-कौन सी नई कास्टिंग देखने मिलेगी लेकिन कहीं न कहीं यह रूमर बिल्कुल पक्के है कि फिल्म की कास्टिंग पूरी नहीं होगी तो जो Harley Quinn क्या कैरेक्टर है उसे अभी के लिए तो शायद इस फिल्म से निकाल दिया गया होगा क्योंकि Harley Quinn ने अपना ही एक अलग यूनिवर्स बनाया है जो आगे चलकर DC EU के यूनिवर्स में female characters पर ही करेगा तो देखते हैं आगे चलकर यह update मिलते है या नहीं कि James Gunn मान गए है The Suicide Squad फिल्म को डायरेक्ट करने के लिए नहीं लेकिन एक जो update मैंने आपको दी है सारी के सारी नई कास्टिंग की इस फिल्म से रिलेटेट वो officially confirm है खर तो अब बस इस वीडियो में इतना ही बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लगे हातों उस बैल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मैं इस चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले तो मिलते आप से अगले वीडियो में तिल देल बाई